वमाक्षी के पास चलते हैं आज की Big Bold Brokerage समझने के लिए। वमाक्षी, मॉर्निंग, बताएं।
जी बिल्कुल, आज का Big Bold Brokerage है can fin homes के ऊपर। हम देख रहे हैं कि Morgan Stanley की तरफ से रिपोर्ट आ रही है और ये हाईलाइट कर रहे हैं कि इन्वेस्टर्स का कॉन्फिडेंस रीगेन करने में कंपनी को शायद थोड़ा समय लग सकता है। हाल ही में हमने देखा था एक फ्रॉड रिपोर्ट हुआ था कंपनी के अम्बाला ब्रांच से और ओवरऑल Morgan Stanley का कहना है कि ये एक आइसोलेटेड इंसिडेंट के रूप में वो दिखते हैं और ओवरऑल उनका मीडियम टर्म आउटलुक जो है वो स्टॉक पर ये बदल नहीं रहे हैं। ओवरऑल ये कंफर्ट ड्रॉ कर रहे हैं क्योंकि can fin homes के जो आरओई है ये कंसिस्टेंटली हाई रहे हैं पिछले कुछ सालों में। ओवरऑल उन्होंने अपने फोकस को थोड़ा ट्रिम ज़रूर किया है, मगर मीडियम टर्म व्यू और प्राइस Target को उन्होंने लार्जली अनचेंज रखा है। तो all in all Morgan Stanley ने अपनी ओवरवेट की राय को बरकरार रखा है, Target प्राइस दिया है एक हज़ार रुपीज़ प्रति Share का।
Can fin homes की गिरावट को खरीदारी का मौका समझें और ये जितने भी इश्यूज आजकल दबाव डाल रहे हैं can fin homes में, छोटे कुछ फ्रॉड के इशू मामले, Morgan Stanley का ऐसा कहना है कि इनका ट्रैक रिकॉर्ड कंपनी का काफ़ी अच्छा है, तो हज़ार रुपये का Target उन्होंने डाला है। क्विक।